इन दिनों सोशल मीडिया पर दो मार्कशीट बहुत तेजी से वायरल हो रही है। उसमें दिखाई दे रहा है किस तरीके से BAHUJAN छात्रों के नंबर को इंटरव्यू में काट लिया गया और इन छात्रों को फेल कर दिया गया। ये छात्र और छात्राएं जो हैं, ये लोग अब जज नहीं बन पाएंगे। जो मार्कशीट है लगातार सोशल मीडिया पर वायरल है, इसकी सच्चाई क्या है इसके बारे में मैं आगे आपको बताऊंगा। साथ ही मैं आपको बताऊंगा आजकल के द्रोणाचार्य किस तरीके से जातिवाद कर रहे हैं। नमस्कार, मेरा नाम है NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं National Dastak। सोचिए, पहले के द्रोणाचार्य जो हुआ करते थे एकलव्य से अंगूठा मांग लिया करते थे, लेकिन आजकल के जो द्रोणाचार्य हैं ये लोग अंगूठा नहीं मांगते साहब, ये लोग जातिवाद करते हैं। ये लोग जाति के नाम पर नंबर काट लेते हैं और फेल कर देते हैं, क्योंकि BAHUJAN समाज के लोगों को, BAHUJAN समाज के बच्चों को ये लोग आगे बढ़ते हुए देखना नहीं पसंद करते। सुनील नाम के ट्विटर यूजर ने ट्वीट किया है, मनु शिक्षकों द्वारा BAHUJAN छात्रों को साक्षात्कार पास करने की नहीं, फेल करने की साजिश है। मैंने कल आपको बताया था महिमा को किस तरीके से फेल कर दिया गया, नंबर काट लिया गया था। और अब वही जो आज दूसरी मार्कशीट वायरल हो रही है, ये मार्कशीट जो है राहुल अहिरवार की मार्कशीट है और ये एससी समाज से आते हैं, एससी कैटेगरी से आते हैं। देखिए मार्क नंबर पर जो है आप नजर डालिए, पेपर फर्स्ट जो है 100 नंबर का था, उन्होंने 55.5 अंक हासिल किया है। सेकंड पेपर में इन्होंने 52 नंबर हासिल किया है, थर्ड पेपर में 33 नंबर और चौथे पेपर में इन्होंने 44 नंबर हासिल किया है। लेकिन इंटरव्यू में इनको 19.50 यानी साढ़े उन्नीस अंक दिए गए हैं और इन्हें जज बनने से रोक दिया गया। और वहीं महिमा के साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ। मैं महिमा की मार्कशीट को आपको दिखा रहा हूं। महिमा जो है ये एसटी से आती हैं, एसटी कैटेगरी से हैं, यानी अनुसूचित जनजाति से। इन्होंने 100 में फर्स्ट पेपर में साढ़े पैंतीस नंबर हासिल किए हैं, सेकंड पेपर में साढ़े छप्पन नंबर, वहीं थर्ड पेपर में सैंतालीस नंबर और चौथे पेपर में तिरपन नंबर। और जो इंटरव्यू किया लिया गया था उसमें अट्ठारह दशमलव दो तीन अंक दिए गए और कुल इन्हें 450 में से दो सौ दस दशमलव दो तीन अंक हासिल हुए थे और इनको भी जज बनने से रोक दिया गया। हालांकि जो मार्कशीट है इसकी सत्यता की पुष्टि हम नहीं करते हैं। ये जो मार्कशीट है सोशल मीडिया पर लगातार तेजी से वायरल हो रहा है। बहुजन समाज के लोगों में काफ़ी गुस्सा है। वे लोग कह रहे हैं कि देखिए, पहले के द्रोणाचार्य जो हुआ करते थे वे अंगूठा मांग लेते थे एकलव्य से, एकलव्य जो है आगे कुछ ना करने पाए। और आजकल के जो द्रोणाचार्य हैं ये लोग जाति के नाम पर नंबर काट लेते हैं। आपका समाज आगे ना बढ़ने पाए। बहुजन समाज जब अनपढ़ रहेगा तो तरक्की नहीं कर पाएगा, पूरी तरीके से बर्बाद हो जाएगा। मैं आपको बाबा साहब की एक लाइन याद दिलाता हूं। बाबा साहब ने एक बात कही थी, शिक्षा उस शेरनी के दूध के समान है, जो पिएगा वो दहाड़ेगा, वही गुर्राएगा। लेकिन बहुजन समाज के बच्चे किसी तरीके से पढ़ाई लिखाई कर लेते हैं और जब नौकरी की मांग करते हैं, पहली बात तो नौकरी दी नहीं जाती, और अगर कोई वैकेंसी आती है उसमें लोग फॉर्म भरते हैं, जो थ्योरेटिकल होता है उसमें लोग पास कर लेते हैं, लेकिन इंटरव्यू के नाम पर नंबर काट लिया जाता है, आगे नहीं बढ़ने दिया जाता। आप जाकर पता कीजिए सुप्रीम कोर्ट में क्या कितने दलित जो हैं जज हैं, कितने बहुजन जज हैं, पता कर लीजिए। वहाँ पर साहब कोलेजियम सिस्टम चलता है, वहाँ पर तो बहुजनों की एंट्री को समझ लीजिए एक तरीके से बैन कर दिया गया है। वहीं देखिए, ट्राइबल आर्मी ने महिमा के मार्कशीट को लेकर के ट्वीट किया था, जातिवाद समझिए, ये आदिवासी वर्ग की सिविल जज एस्पिरेंट महिमा है। सिविल जज का एग्जाम दिया, थ्योरी में 180 मार्क चाहिए थे, इनके एक सौ बानवे अंक हैं, इंटरव्यू में 20 नंबर चाहिए थे, इन्हें 18.5 अंक ही मिले, चयन से वंचित रह गई। कुल 114 पद स्वीकृत थे, मात्र 5 ने क्वालिफाई किया, 109 पद खाली रह गए। और वहीं देखिए परमिंदर ने ट्वीट किया है, जातिवाद क्या होता है आइए देखते हैं। ये आदिवासी वर्ग से सिविल जज एस्पिरेंट महिमा है, थ्योरी में 180 मार्क्स चाहिए थे, इनके एक सौ बानवे नंबर हैं, इंटरव्यू में 20 चाहिए थे, इन्हें साढ़े अट्ठारह नंबर ही दिया गया है और चयन से इन्हें वंचित कर दिया गया है। और जो मार्कशीट है उसे भी इन्होंने टैग किया है, लगाया, अटैच किया है और ये बताने की कोशिश की है किस तरीके से हमारे देश में आज भी जातिवाद हो रहा है। आप जाके पता कीजिए कितने विश्वविद्या-, विश्वविद्यालय में कितने बहुजन टीचर हैं, बहु-, बहुजन फैकल्टी कितने हैं, आप जाके पता कीजिए। हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में कितने बहुजन जज हैं, पता कीजिए साहब, वहाँ पर तो कॉलेजियम चलता है। इसके साथ ही आप पता कर लीजिए कि जो तमाम और, अ, व्यवस्थाएं हैं, तमाम जो और विभाग हैं, उसमें कितने लोग बैठे हैं बहुजन समाज के लोग, आप ना के बराबर पाएंगे। दो चार अपवाद स्वरूप कहीं पा जाएंगे तो पा जाएंगे, अधिकतर में आप नहीं पाएंगे। बहुजन समाज का प्रतिनिधित्व वहां पर है ही नहीं, और इसीलिए नहीं है क्योंकि जो मनुवादी विचारधारा के टीचर हैं, जो मनुवादी विचारधारा के द्रोणाचार्य हैं। इन लोगों को जब पता चलती है कि आप S C, S T, O B C या अल्पसंख्यक हैं तो आपके नंबर को काट लिया जाता है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, सोशल मीडिया पर तमाम लोग इस तरीके का लगातार आरोप लगाने का काम कर रहे हैं। कल महिमा की मार्कशीट वायरल हुई थी और आज राहुल की मार्कशीट वायरल हो रही है और लोग सवाल पूछ रहे हैं, आखिर वो द्रोणाचार्य है कौन जो इस तरीके का दुस्साहस कर रहा है? क्या उसके ऊपर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? तमाम लोग जो कह रहे हैं कि इंटरव्यू इसीलिए होता है कि जिसको चाहिए आप उसको आगे बढ़ा दीजिए, आप जिसको चाहें उसको पीछे कर दीजिए। आपने देखा था किस तरीके से टीना डाबी ने 2016 में यूपीएससी में पूरे भारत में टॉप किया था, पहली रैंक लेकर के आई थी टीना डाबी, लेकिन इंटरव्यू में कितने नंबर हैं आप जाकर के पता कर लीजिएगा, आप गूगल भी कर सकते हैं। और थ्योरेटिकल में कितना नंबर आया था टीना डाबी का आप पता कर लीजिएगा, क्योंकि टीना डाबी भी बहुजन समाज से आती थी। तमाम लोग कहते हैं इसीलिए टीना डाबी के नंबर को काटा गया था, लेकिन टीना डाबी इतनी टैलेंटेड थी कि उन्हें कोई रोक नहीं पाया और इसीलिए टीना डाबी ने टॉप किया था। फिलहाल पूरी खबर पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? क्या आपको भी लगता है वास्तव में बहुजन समाज के साथ आज भी जातिवाद हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है? कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप लोग अपनी राय में कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।